वेलकम बैक एवरीवन दिस इस मैंक और नमेंबर टूथाउजन टूजन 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 आपको मिलने चाहिए और किस सिच्वेशन में आपको ग्रेस मार्स मिलेंगे सबसे पहले सर ये नमेंबर 2024 का जो सजिस्टेड आंसर है ये मेरे से प्रिपेर किया गया है थोड़ा फटाफट किया गया है हो सकता है कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हो कहीं पे भी ऐसा लगता है तो जरूर मुझ तक पहुंचिये टेलिग्राम में और मुझे बताइए I will be very happy to incorporate और correct that mistake first of all अच्छा जस्ट किव में ए सेकंड या हाँ अब बात शुरू करते हैं सबसे पहला जो ये पेज है अच्छा ये जो पीडिए फैनमेंबर 2024 के सजिस्टेड आंसर का ये मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूँगा you can download and you can go through it at your own pace तो सबसे पहला जो पे और compiler 4.0 का reference भी दिया है questions का बहुत प्यारी चीज़े है आपको ये सब चीज़े जानके थोड़ा राहत भी मिलेगी कि ऐसा नहीं था कि एकदम से बाहर से कहीं से paper आया है institute ने क्या करा जो सीधा सीधा question था उसको वोई question में से data उठाके थोड़ा reverse calculation पूछ लिया यानि कि आ आपके book में compiler में बोलो institute के material में बोलो कोई और faculty के book में बोलो अगर कोई चीज question में दी है और उसका answer निकालना है तो इस बार answer का data question में दिया था और question का data निकालने बोला गया था तो that is we call it as a reverse calculation so आप थोड़ा notice कर सकते हो कि almost हर question का reference है यहाँ पे किसी question से और जहाँ पे मैंने 100% लिखा है न 100% का मतलब है वो pattern पूरा का पूरा match करता है existing question से तो जो की book में है अब मैं example लेता हूँ 100% match करने वाले जो questions है वो 58 marks के पूछे गए कितने में से sir 118 में से so आधा paper तो आपका almost exactly वैसा ही आया जो आपके पास में questions है almost सारी faculty के books में मिलेगा institute के material में मिलेगा मैंने compiler से reference दिया reverse calculation के कुछ questions आये थे वो 30 marks के question थे sir 30 और 80% plus figures भी match कर रही है अप अंदाजा लगा सकते हो कि institute ने book में से किसी question में से figures तक same उठा के डाल दी exact number तक match कर रहा है और ऐसे question जिसका जिसमें अगर total 10 figures है तो उसमें से 8 figures match कर रही है वो 24 marks के आये हैं ऐसे यानि कि ये तो सोने पे सुहागा वाली बात हो गए ठीक है अब इसके अलावा मैंने reference दे दिया तो आप ये go through कर सकते हो अब हम दूसरे page पे जाते हैं और सबसे पहले मैं सर इन दो चीजों की बात कर लेता हूँ चलो question number 2 B आपका capital budgeting का question था जिसमें discounting का rate missing था अब ऐसे में अगर आपने question number 2 का A C C है नहीं है question number 2 का A अगर attempt भी करा है तो आपको B attempt करा हो नहीं करा हो marks 6 marks उसके मिलने चाहिए आपको पूरी तरह से grace marks 6 नहीं sorry 8 marks है ये तो A वाला मैं एक बार देख लेता हूँ कि A वाला 6 था या B 8 था चलो जो भी होगा 6 और 8 तो ये 8 marks आपको मिलने चाहिए इसके बाद आते हैं sir question number 5 A पे अब 5 A में बड़ी सी problem थी ठीक है problem क्या थी मैं paper देखता हूँ मेरे पास होगा यहाँ पर यह question number 5 है problem यह थी sir कि अब यह pattern भी एक question है हमारा आपके material में home currency foreign currency अप्रोच वाला वहीं से data तो उठा के कुछ नया बनाया है उन्होंने problem यह थी sir कि सबसे पहले तो इन्होंने दिया नहीं कि home country का home currency का discount rate क्या होना चाहिए foreign currency का discount rate क्या होना चाहिए कोई भी एक data दे देते तो हम आगे बढ़ सकते थे हाला कि question में जो यहाँ data दिया हुआ है इससे आप easily पता लगा सकते हो कि home currency का discount rate क्या होगा अगर आप match करने की कोशिश करोगे न तो यह है आपका risk free rate इंडिया का यानि की rupees का और यह है dollar का अगर आप क्या कहते हैं nominal rate और real rate वाला formula लगाते हो तो आपको idea आ जाएगा कि आप यह 15% और यह 6.976% यह दोनों rupees वाले rate हो गए इससे आपका premium निकल के आएगा inflation premium बोलो risk premium बोलो और वो अगर आप dollar के risk free rate के साथ लगाओगे तो nominal rate निकल के आएगा dollar का जो की है 12% exact match करेगा तो यहां से यह confirm हो जाता है कि 15% आपका RD भी नहीं आपका risk adjusted discount rate बन जाएगा rupees को discount करने के लिए home currency discount rate कहते हैं हम इसे पर इसके बाद में भी clarity नहीं है कि इसको data मिल गया तो यह solve हो जाएगा ऐसा नहीं PQR Limited is expecting net surplus of 1858 अब यह surplus या नहीं क्या क्योंकि आगे institute ने क्या लिखा कि यह पैसा मिलेगा after the closure of the project या नहीं कि 5 साल बाद कुछ मिलेगा अब 5 साल के बाद जो मिलता है हम generally उसे salvage value कहते हैं पर यहां पर और लिख दिया कि there is no salvage value अब मुझे तो यहीं लगता है maximum लोगों को यहीं समझ में आ जाएगा कि 1858.08 वो net present value बोलना चाहता है चलो ठीक है आप उसको assume भी कर लो अब यह दो assumption भी अगर हम ले ले कि यह NPV है और 15% हमारा home currency discount rate होगा उसके बाद में जो पूछा गया है question में you are required to recommend the INR और USD rate for the forward cover forward cover के लिए rates भी नहीं लिखा एक S भी लगाता तो समझ में आता है कि आगे हमें हर पांचों साल में से हर साल का rate निकालना है उन्होंने rate नहीं लिखा पांच अलग अलग साल है सर अगर convert करना है foreign currency को home currency में तो पांच साल के पांच forward rate लगेंगे तो क्या हम उसको IRPT से निकाल ले हमारे पास में दो rate दिये हुए है risk free rate हमारे पास में यह है 83 का rate 83 से हमारे पांचों साल के rate निकल जाएंगे हम उसे अपने currency में discount convert तो जरूर कर लेंगे और 15% पे discount भी जरूर कर लेंगे पर वो इससे match नहीं करेगा क्योंकि इसमें आपकी clarity नहीं है कि यह कप का है और NPV है पाच साल बात का क्योंकि NPV मानोगे तो फिर यह लिखा हुआ रहना गलत हो जाता है to be received after the closure of the project so all together इसमें भी आपको grace marks मिलने चाहिए तकरीबन 6 marks यह और शायद 2b आपका 8 marks का था right तो 8 और 614 marks तो यहीं पे हो गए अगर आपने attempt करा है तो 2a भी अगर attempt करा होगा तो b के marks मिलने चाहिए और 5 का b भी attempt करा होगा आपने 5 का b क्योंकि काफी आसान था exact question institute के material में भी है हमारे compiler में भी है तो यह आपको marks मिलने चाहिए तो 14 marks तो लेके चलो चाहिए अच्छा एक और clarity मैंने mcq के solution दिये थे जिसमें मैंने बोला था कि question number 1 जो है आपका इसका जो present value at the end of fourth year लिखा है उसका answer 6.53 है अब इस question में भी clarity नहीं है एक और interpretation जो बच्चों ने ही मुझे बताया and I am thankful to them कि 4 साल के end पे सारे dividend का यह नहीं 1st, 2nd, 3rd, 4th year के dividends का total बताना है आपको present value का और वो आता है 23.71 तो यह भी correct answer हो सकता है हाला कि ऐसा सवाल पूछना बहुत illogical है क्योंकि इसका कोई लेना देना नहीं है intrinsic value हम निकालते हैं इसका लेना देना होता है हमें पता करना होता है हमें expected return पता करना होता है CAPM से निकालते हैं हम ये भी निकालते हैं कि perpetuity की value किया है over value देंड़ यह सब चीजों का ना कोई reason होता है पूछने का भी आप पूछोगे तो ऐसा कुछ भी पूछ लो और जिसका मतलब भी ढंग से नहीं निकल रहा या तो लिखो कि present value of all the dividends at the end of fourth year या present value of the dividend of the fourth year तो हम answer दे अब इसमें दो interpretation अपने-पने बनते हैं जैसे institute अब देगी marks वो देगी तो किसी को marks मिलेंगे इसमें किसी के कटेंगे भले दोनों में से कोई भी अपने answer लिखा होगा so this is it इसके अलावा आजाओ suggested आगे है second page पे मैंने आपको detail दे दिये कि कौन से chapter पे कौन सा question पूछा गया था अब अंदाजा मैं आपको बता दू यहाँ पे तो practical 110 marks का और थेरी सिर्फ दो question थे चार-चार marks के तो थेरी पे एक तो थेरी बहुत vast है क्या पूछेंगे कुछ नहीं पता हाँ कुछ selected chapters है उसी में से थेरी पढ़के जाओ तो better होता है और उसी में से थेरी आई भी थी एक तो यह आपका start-up finance एक होता है यह financial policy in corporate study यह pure theory के chapters थे और इसी में से थेरी पूछी गई इसके लावा securitization का भी है पर इस पे कोई marks का नहीं पूछा गया security analysis पिछले attempt में पूछ लिया था में में तो यहाँ पे नहीं पूछा उन्होंने इसके लावा और कौन सा हाँ यह दो इक chapter ऐसे थे रिस्क management पे भी उन्होंने कुछ नहीं पूछा अगले attempt में इन तीनों में से आएगा तीनों में कुछ ना कुछ मान के चलना ठीक है अब यहाँ से तो suggested चालो होता है यहाँ से आप go through करो जिनको लगता है कि marks पता करने हैं कितने मिलेंगे कितने नहीं मिलेंगे 99% तो सही यह सारा data कहीं लगता है तो बताना ज़रूर ठीक है so telegram के group में मैं आपका इंतजार करूँगा जो भी आपको doubt होगा AFM से related you can ask me there as well यह सिर्फ मैं suggested की बात नहीं कर रहा हूँ आप अगर institute का material पढ़ रहे है compiler से पढ़ रहे हैं तो you can go through it May 2025 और onwards अगर आपका attempt है और आपको practice के लिए एक whole and soul book की तलाश है तो you can go for compiler 5.0 उसमें सब कुछ cover है May 2024 तक का November 24 का question paper जो यह वाला है और RTP MTP में कुछ दो तीन नए question थे बस उतना तो आपको मैं अलग से PDF देई दूँगा टेलिग्राम पे I hope आपको आपकी तैयारी अब आगे जो भी May 2025 वाले है और उसके आबाद वाले तैयारी शुरू कर दो और मैं हूँ साथ में पूछो सवाज जितने पूछने See you